हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप बोबिन में है जो किस तरीके से धागा है जो सेट करना चाहिए, क्या ध्यान है जो आपको रखना चाहिए ताकि आपकी सिलाई है जो बिल्कुल भी ख़राब ना आए। तो मैंने है जो ये बोबिन लिया है और इसमें आपको सिंपल है जो इसको रखना है और थोड़ा सा धागा है जो बाहर की साइड रख लीजिए, फिर यहाँ पे इसको चक्री को डालना है इसमें। जैसे आप बोबिन में चक्री डालोगे तो उसके बाद में ये देखो यहाँ पे हल्का सा निशान रहता है, तो ऐसे आपको धागा पकड़ना है और यहाँ पे इस तरीके से घुमाते हुए आपको इस साइड लेके जाना है। अभी आपको क्या करना है कि ये धागा है जो आपका डल चुका है और आपको नॉर्मल धागा है जो इस तरीके से खींच के चेक करना है। अभी आप देख सकते हो हमारा धागा है जो ना तो ज़्यादा है जो टाइट आ रहा है और ना ही ज़्यादा है जो ढीला आ रहा है। मीडियम जब आप हल्का सा खींचते हो ना तब आपका ये धागा यहाँ से जो निकलना चाहिए। यदि आपको बहुत ज़्यादा टाइट महसूस होता है यहाँ से धागा खींचने पे तो आपकी जो सिलाई है वो बार बार है जो टूट जाएगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप इस तरीके से कर रहे हो तो आपका धागा ना तो ज़्यादा ढीला हो ना ज़्यादा टाइट हो। ढीला होगा तो भी बार बार मशीन है जो धागा है जो तोड़ेगी और ढीला कष्टा दोनों होने पे यदि मीडियम साइज़ में आप रखोगे तो आपकी सिलाई है जो अच्छी आने वाली है। तो इस तरीके से आपको है जो ये चेक कर लेना। फिर है जो यहाँ पे बोबिन को किस प्रकार से डाला जाता है मैं ये भी सिंपल बता देती हूँ। तो ये ले लिया और आपको सिंपल आप चाहो तो नीचे से है जो डाल सकते हो, वरना आप इसके ऊपर से भी डाल सकते हो, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा नीचे की साइड से है जो यहाँ से दिखा देती हूँ हाथ को लेके। तो ये जो हिस्सा है ना आपका, ये ऊपर है जो यहाँ पे एक निशान रहता है, तो इस पे इस तरीके से सेट करना यहाँ पे रहता है, शायद आपको दिख रहा है, इस पे सेट करना है। और जो लॉन्ग धागा आपने छोड़ा था वो थोड़ा सा बाहर की साइड रखने दीजिए और फिर यहाँ पे है जो इस तरीके से हल्का सा जो ये पत्ती रहती है ना ये वाली, इसको हल्का सा ऐसे आप उठाओगे ना तो ये अपने आप है जो उसमें फिट हो जाएगी। तो मैं इसमें हल्का सा किया और एकदम ये देखो हमारी चक्री है जो सिटल इसमें सेट हो चुकी है बोबिन वगैरह। तो ये देखो अभी आप यहाँ से धागा खींचोगे तो आराम से है जो यहाँ आ जाएगा। और किस तरीके से मशीन से है जो ऊपर है जो धागा लेके आओगे ये आपको है जो दूसरे वीडियो में मैं बता दूंगी कि किस प्रकार से करना है। तो इस प्रकार से है जो आप बोबिन में है जो धागा सेट कर सकते हो। यदि ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को है जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो फर्स्ट बार आए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।